Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. Round two की अगर हम बात करते हैं कट ऑफ की, तो वैसे राउंड वन की हमने बताई थी, वैसे भी टू की भी आपको बता देते हैं। तो टू के अंदर, राउंड टू के अंदर जो है रैंक अगर NEET की देखोगे तो वन फोर थ्री है पहला बच्चा जिसने कि अपग्रेडेशन अलाउड किया था, जिसको राउंड टू में कुछ अलॉट हुआ है, वरना राउंड वन जैसा ही सबका रिजल्ट रहा है। और इसमें अगर हम कैटेगरी देखें कट ऑफ, तो वैसे तो मैं बता ही चुका हूँ मेन मेन कैटेगरीज की तो कि क्या क्या कट ऑफ लास्ट रैंक रही थी। तो इस कैटेगरी के अंदर seven one seven six two four जो है ओपन कैटेगरी में ऑल इंडिया सीट जो है वो इसी रैंक से बच्चे को अलॉट हुई थी। अभी आपको लास्ट यहाँ पे दिख भी जाएगा वन सेवन सिक्स टू फोर, देखिए ये जो है लास्ट सीट अलॉट हुई है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज नागापट्टनम में ओपन कैटेगरी में। इसके बाद अगर हम दूसरी कैटेगरी की बात करते हैं MBBS ऑल इंडिया में ही, तो ओपन के अलावा हमारे पास ओबीसी कैटेगरी होती है। ओबीसी कैटेगरी के अंदर अगर आप सीट देखोगे तो ओबीसी कैटेगरी की सीट गई है थोड़ी सी जनरल से ज़्यादा होगी और ईडब्ल्यूएस से के आसपास, तो one seven eight seven eight Namakkal college बच्चे को अलॉट हुआ था। अगर हम ओबीसी कैटेगरी के बाद अगली कैटेगरी की बात करते हैं ईडब्ल्यूएस, तो देखेंगे कि ईडब्ल्यूएस में जो है वो एडमिशन मिला है वन एट फाइव सेवन टू पर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज रामानंतपुरम में, राइट। ईडब्ल्यूएस के बाद अगर एससी कैटेगरी की बात करते हैं तो एससी कैटेगरी में तो थोड़ी सी रैंक पिछली बार से भी ज़्यादा चली गई है, तो यहाँ पर एससी कैटेगरी में नाइन थ्री फोर ज़ीरो सेवन पर एडमिशन मिला है। एसटी कैटेगरी की अगर बात करते हैं तो एसटी कैटेगरी में वन लाख से बियॉन्ड तक भी बच्चों को एडमिशन मिला है, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे होगे one lakh seven thousand five hundred eleven तक भी एडमिशन मिला है। तो ये तो मेन कैटेगरीज होगी। इसके बाद ओपन पीडब्ल्यूडी की अगर बात करते हैं तो उसमें ऑलमोस्ट जितने बच्चों ने अप्लाई किया था seven eight zero seven three two तक। ओबीसी पीडब्ल्यूडी में अगर हम बात करेंगे तो seven eight nine four seven six तक। ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी में eight three eight double one one five, S C P W D में double eight eight zero double five और एस टी पी डब्ल्यू डी में तो कोई सीट ही अलोकेट नहीं हुई है, तो वो एस टी कैटेगरी में वापस कन्वर्ट ही होगी। तो ये तो ऑल इंडिया में MBBS की बात है। ऑल इंडिया में ही BDS की अगर हम बात करते हैं ऑल इंडिया कोटा से, तो उसमें अगर हम देखते हैं तो ओपन कैटेगरी के अंदर जो सीट गई है BDS में वो गई है, अगर आप रैंक देखेंगे तो थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड पर गवर्नमेंट कॉलेज थ्रिसूर मिला है। ऑल इंडिया कोटा में ये तो ओपन कैटेगरी की बात हो गई।
उसके बाद ऑल इंडिया कोटा में ओबीसी की अगर हम बात करते हैं तो ओबीसी को जो सीट एलोकेशन हुई है वो थर्टी थ्री थाउज़ेंड तक हुई है। ईडब्ल्यूएस को जो सीट एलोकेशन हुई है वो थर्टी फाइव थाउज़ेंड तक। एससी कैटेगरी को जो सीट एलोकेशन हुई है one three three one five three तक। और एसटी कैटेगरी को जो सीट एलोकेशन हुई है वो one five one two three one तक हुई है। ओपन पीडब्ल्यूडी में nine two double one four three, OBC PWD में एक ही सीट अलॉट हुई है तो वही उसकी कट ऑफ है। ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी में कोई सीट नहीं, एससी और एसटी पीडब्ल्यूडी में भी कोई सीट ऑल इंडिया कोटा में बीडीएस में नहीं मिली है। उसके बाद Bsc Nursing की अगर हम बात करते हैं तो ओपन कैटेगरी में ऑल इंडिया में कोई सीट नहीं है Bsc Nursing के लिए, ओबीसी में भी नहीं दिखाई गई है और ईडब्ल्यूएस में भी नहीं दिखाई गई है। तो ये ऑल इंडिया कोटा के हिसाब से मैंने आपको पहले बता दिया है कि क्या क्या कट ऑफ रहा बीडीएस का और MBBS का। अब ऑल इंडिया के बाद अगर मैं अगले उसकी बात करता हूँ कोटा की, तो वो ओपन सीट कोटा होता है जिसमें जनरली एम्स, जप्पर वगैरह की सीटें आती हैं। तो उसमें अगर MBBS की बात करें हम तो उसमें ओपन कैटेगरी में जो सीट गई है वो यहाँ पर आपको नज़र आएगी नीचे कि वो सीट गई है करीब करीब 7308 पर एम्स मदुरई की। ओबीसी कैटेगरी में अगर हमें एम्स की बात करनी है तो वो गई है 8478 पर। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में अगर हमें बात करनी है तो वो गई है 8967 पर। उसके बाद एससी कैटेगरी की अगर हम बात करें तो वो गई है 55601 पर। एसटी कैटेगरी की बात करें तो वो सीट गई है 77023 पर। ओपन पीडब्ल्यूडी की बात करें तो 351146, राइट। ओबीसी पीडब्ल्यूडी की बात करें तो 365882 लास्ट रैंक है। ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी में 430786, एससी पीडब्ल्यूडी में 858492 और एसटी पीडब्ल्यूडी में एक ही सीट अलोकेट हुई है वाराणसी की बच्चे को। अगर हम ओपन सीट कोटा में MBBS के बाद अब बीडीएस की बात कर लें तो एसटी पीडब्ल्यूडी में कोई सीट नहीं है। ओपन में जो सीट गई है वो लास्ट रैंक 27019 है जामिया का। ओबीसी में जो सीट गई है वो 26550 है। ईडब्ल्यूएस में 25121 है। एससी में 131749, एसटी में 136854, ओपन पीडब्ल्यूडी में 790866, ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी में कोई सीट नहीं, एससी और एसटी पीडब्ल्यूडी में भी कोई सीट नहीं गई है। अगर हम Bsc Nursing की बात करके देखते हैं तो वहाँ पर भी ओपन सीट कोटा के अंदर भी एज सच कोई उसकी काउंसलिंग नहीं थी।
अब अगर हम दो कोटास जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो तो हमने यहाँ पे बात कर ही लिया है। अगर हम इसी के साथ दिल्ली यूनिवर्सिटी कोटा की तरफ देखें और उसमें देखें कि MBBS के अंदर ओपन में कितनी सीट अलॉट हुई है या किस रैंक पर हुई है, तो 4788 पर लेडी हार्डिंग गया है। ठीक है, सिंपल सी इसकी बात है। दिल्ली यूनिवर्सिटी कोटा के बाद अगर हम बात करते हैं ओबीसी कोटा की, तो 18700 गया है। ईडब्ल्यूएस कोटा में 48901 अलॉट हुआ है। एससी कैटेगरी में कोई सीट नहीं अलॉट हुई है, जो थी वो फिक्स्ड है। एसटी में एक सीट अलॉट हुई है 110426 पर। ओपन पीडब्ल्यूडी में कोई six three zero six one three, OBC PWD में six three zero six one three, EWS PWD या एससी एसटी पीडब्ल्यूडी में कोई सीट अलोकेट नहीं हुई है। तो ये तो बात हो गई दिल्ली यूनिवर्सिटी कोटा की कि दिल्ली यूनिवर्सिटी कोटा में किस तरीके से हमारी रैंक वाइज कट ऑफ जो है वो रही है राउंड टू की। दिल्ली यूनिवर्सिटी कोटा के बाद इसमें MBBS की बात तो हमने कर ली, अगर BDS की बात करते हैं तो 20613 तक मौलाना आज़ाद मिला है बच्चे को। उसके बाद इसमें ओपन कैटेगरी के अलावा अगर हम ओबीसी देखते हैं तो 24860, ईडब्ल्यूएस में 21525, एससी कैटेगरी में 82469, एसटी में 20413 पर सीट गई है। ओपन पीडब्ल्यूडी, एससी पीडब्ल्यूडी वगैरह में कोई सीट एज सच एलोकेट नहीं हुई है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के बाद आईपी यूनिवर्सिटी कोटा की अगर हम बात करते हैं तो MBBS के लिए ओपन कैटेगरी में जो सीट गई है वो 1925 रैंक पर मिला है बच्चे को एडमिशन, जिसको हम कह सकते हैं कि लास्ट एडमिशन मिला है। ठीक है, उसके बाद अगर हम ओपन कैटेगरी के अलावा ओबीसी कैटेगरी की बात करते हैं तो ओबीसी कैटेगरी में 4240 पर मिला हुआ दिख रहा है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की अगर हम बात करते हैं तो 5404 पर एडमिशन मिला है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के बाद अगर हम अगली कैटेगरी एससी कैटेगरी की बात करते हैं तो उसमें आपको दिखेगा कि कोई भी एज सच अलग से कॉलेज लोकेट नहीं हुआ है। और अगर हम एसटी कैटेगरी की बात करते हैं तो वहाँ पे भी हमें नज़र आएगा कि कोई सीट चेंज नहीं हुई है। ओपन पीडब्ल्यूडी में कोई सीट चेंज नहीं हुई है। ईडब्ल्यूएस ओपन पीडब्ल्यूडी में sorry there was a seat at six five eight six two four. तो इस तरीके से आपको ये बात नज़र आ रही होगी कि भाई किस किस रैंक तक किस किस कैटेगरी में अलोकेशंस जो हैं वो सीटों की जनरली गई हैं, राइट। तो वर्धमान महावीर में आपने अभी देखा कि जनरल कैटेगरी की जो एडमिशन हुआ है वो कितने पे हुआ है भाई? देखो आईपी कोटा के अंदर ओपन पीडब्ल्यूडी के अलग ओपन देखते हैं तो 1925 रैंक तक एडमिशन जो है अलोकेट हुए हैं सेकंड राउंड के अंदर आईपी यूनिवर्सिटी में, राइट। तो ये बात हमारी बिल्कुल एकदम क्लियर है हमें। इसके बाद अगर हम आगे बात करते हैं आईपी यूनिवर्सिटी कोटा में बीडीएस की बात कर लेते हैं, तो बीडीएस के अंदर ओपन कैटेगरी में जो सीट है वो 31,000 तक मिली है। उसके बाद ओबीसी कैटेगरी में 48939, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 39931, एससी कैटेगरी में 137027, एसटी कैटेगरी में 232906, ओपन पीडब्ल्यूडी कैटेगरी और बाकी कैटेगरीज में कोई सीट एलोकेट नहीं हुई है। तो ये जो मेजर मेजर कोटाज हैं ओपन, ऑल इंडिया, दिल्ली और आईपी, मैंने इन सभी की बात आपसे कर ली है कि इनके अंदर किस किस रैंक तक एडमिशन्स राउंड टू में हुए हैं। ईएसआई की अगर हम बात करते हैं तो ईएसआई कोटा के अंदर MBBS में अगर ओपन कैटेगरी की बात कर ली जाए तो 8690 से लेकर के ये एडमिशन आपको दिखेगा 74225 तक। तो ये S I M B B S open है। उसके बाद ओबीसी की बात कर लेते हैं तो 75238, ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे तो 79803, एससी की बात करेंगे तो 215578, एसटी की बात करेंगे तो 125580, ओपन पीडब्ल्यूडी में 573668, ओबीसी पीडब्ल्यूडी में कोई सीट नहीं है, ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी में कोई सीट नहीं है, बाकियों में कोई सीट अलोकेट नहीं हुई है। एसआईसी कोटा में अगर बीडीएस की बात करेंगे तो ओपन कैटेगरी में 89,000 तक, ओबीसी कैटेगरी में 103779, ईडब्ल्यूएस में 102668, एससी कैटेगरी में 237241, ओपन पीडब्ल्यूडी में कोई वो नहीं, बाकी किसी कैटेगरी में कोई सीट अलोकेट नहीं हुई। और एसआईसी में Bsc Nursing की भी जनरली कोई सीट अलोकेट नहीं होती है। तो ये सबसे मेन वाले कोटाज हैं। इसके अलावा अगर हम बाकी कैटेगरीज की बात करते हैं, जैसे कि डीम्ड यूनिवर्सिटी की अगर हम बात कर लेते हैं तो डीम्ड यूनिवर्सिटी में MBBS ओपन जो है वो काफ़ी पीछे की रैंक तक आपको यहाँ पे नज़र आएगा कि गया हुआ है। बच्चों को ऑलमोस्ट जिसने भी ट्राई किया कहीं ना कहीं उसको लास्ट तक जो है एडमिशन मिल ही जाता है, तो इतनी कोई डीम्ड में प्रॉब्लम नहीं आती है। तो यहाँ पर आपको दिखेगा भी कि एट नाइन लाख तक भी एडमिशन मिला है और कई कॉलेजेस की सीटें तो अभी भी खाली ही रह गई हैं। तो ज़रूरत नहीं है कि किसी और कोटा में कोई और बच्चा डीम्ड के अंदर एडमिशन ले। डीम्ड के बीडीएस की अगर बात करते हैं तो उसमें भी कुछ ऐसे ही हालात हैं कि जिस भी बच्चे ने अप्लाई किया होगा सबको एडमिशन मिल ही गया है, तो कोई उसकी भी कट ऑफ वाली ऐसा मेन बात नहीं है। डीम्ड सीट्स के बाद अगर हम बात करते हैं तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कोटा आता है, उसमें बीडीएस में ओपन में आपको दिख ही रहा होगा और MBBS के अंदर भी ओपन में 13820 तक हो गया है। ओपन के अलावा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में और कोई कोटा आपको लागू होता हुआ नहीं नज़र आता। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जामिया मिलिया में भी कुछ ऐसे ही हालात हैं कि सिर्फ ओपन कैटेगरी की जो है उसमें भी कोई सीट फर्दर जो जिसको एडमिशन मिला था उन्होंने ले लिया है, कोई फर्दर चेंज इसके अंदर भी आपको राउंड टू में नज़र नहीं आएगा जामिया मिलिया इस्लामिया में। जामिया मिलिया इस्लामिया की बीडीएस की अगर बात कर लेते हैं तो वहाँ फिर भी two six seven eight eight तक ओपन कैटेगरी में एडमिशन हुआ है। जामिया मिलिया के बाद मुस्लिम माइनॉरिटी कोटा में बीडीएस में ये हाल है और ओपन कैटेगरी में यहाँ पे two three seven two nine तक एडमिशन्स मिले हैं। मुस्लिम माइनॉरिटी के बाद जैन जामिया मुस्लिम वुमेन कोटा की बात करते हैं तो बीडीएस में two six four three eight और MBBS में कोई एडमिशन नहीं था इस कैटेगरी के अंदर। उसके बाद Bsc Nursing ऑल इंडिया की बात करते हैं तो यहाँ पे MBBS नहीं होगा, यहाँ Bsc Nursing होगा। और ओपन कैटेगरी में अगर आप देखोगे तो देखो ये एडमिशन जो है वो nine five five one three rank तक ओपन कैटेगरी में हुए हैं। इसके अलावा अगर हम ओबीसी कैटेगरी की बात करेंगे तो ओबीसी कैटेगरी के अंदर one zero four one three nine है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करेंगे तो one one nine nine four one है। एससी कैटेगरी की बात करेंगे तो two zero two zero seven three है। एसटी कैटेगरी की बात करेंगे तो two nine seven three four nine है। ओपन पीडब्ल्यूडी में six two three four three zero है। ओबीसी पीडब्ल्यूडी में eight seven eight five two five nine rank तक है। ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी में या एससी एसटी पीडब्ल्यूडी में कोई सीट एलोकेट नहीं हुई है। Bsc Nursing ऑल इंडिया के बाद Delhi NCR children of widows की अगर हम बात करेंगे तो इसमें MBBS की सीटें कुछ एलोकेट की जाती हैं जो कि ओपन कैटेगरी में है, लेकिन सेकेंड राउंड में इसकी भी हमें कोई भी सीट यहाँ पे नज़र नहीं आई ओपन में। ओबीसी में टू फोर नाइन थ्री ज़ीरो है, ईडब्ल्यूएस में कोई सीट नहीं है, एससी एसटी में भी कोई सीट एलोकेशन नहीं है। इसी के अंदर अगर हम बीडीएस देखें तो बीडीएस के अंदर भी यहाँ पे बीडीएस की कोई सीट three five six zero zero पर गई हुई है और ओबीसी या किसी और कैटेगरी में और कोई सीट खाली नहीं थी। दिल्ली यूनिवर्सिटी के बाद Bsc Nursing दिल्ली एनसीआर में Bsc Nursing में ईडब्ल्यूएस में one nine seven nine four nine है और ईडब्ल्यूएस के बाद अगर हम ओपन कैटेगरी की बात करें तो ये भी one five zero five five zero तक गया है। ओपन के बाद ओबीसी में देखोगे तो ये भी one nine eight eight six five है। ईडब्ल्यूएस में वन नाइन सेवन पहले हो चुका है। एससी कैटेगरी में two zero eight five eight zero है। एसटी में nine one seven five three three तक भी मिला है। बाकी पीडब्ल्यूडी वगैरह में Bsc Nursing की ज़रूरत पड़ती नहीं है, उनको MBBS मिल ही जाता है। जामिया मिलिया डेंटल कोटा की बात करेंगे तो ऑब्वियसली बीडीएस की बात करेंगे और इसमें ओपन कैटेगरी में ही बात की जाएगी, जिसमें कि nine nine eight seven three ninety nine thousand तक भी एडमिशन्स मिले हुए हैं। जामिया मिलिया इस्लामिया के बाद internal Puducherry quota UT domicile की अगर हम बात कर लें तो यहाँ सिर्फ MBBS की सीटें हैं और ओबीसी की कोई सीट खाली नहीं गई। ओपन कैटेगरी में six zero six one three, E W S में two eight one five two four, S C category में नहीं है, एस टी में भी कोई सीट नहीं गई है। इसी के अंदर अगर हम जामिया मिलिया इंटरनल पुडुचेरी के बाद जैन माइनॉरिटी कोटा की बात करते हैं MBBS में, तो ओपन कैटेगरी में यहाँ पर सीट गई है two five two four two six पर। उसके अलावा ओबीसी वगैरह या और कैटेगरीज तो यहाँ पर काउंट ही नहीं करेंगी। जैन माइनॉरिटी कोटा के बाद Bsc nursing Delhi NCR CW quota की बात करते हैं तो Bsc Nursing के अंदर ईडब्ल्यूसी में कोई नहीं है। ओपन में सिर्फ one one two three seven three पर एक सीट आपको लोकेट होते हुए नज़र आएगी। इसके बाद last non resident NRI quota की अगर हम बात करते हैं तो जितने भी allotted quota और course हैं उन सब की cutoff मैंने आपको इस एक ही वीडियो में बता दी है। इसमें भी कोई सीट अभी एज सच अलोकेट नहीं हुई नए में, जिन लोग को मिली थी उन्होंने पहले की सीटें ही रख ली हैं। So thank you so much for watching, keep supporting us, do subscribe to our channel and join the Telegram group from the Telegram link.